Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे chapter number third inorganic pharmaceuticals, जिसका लेक्चर नंबर भी वन है। ठीक है, यहां पर हम लोग पढ़ेंगे कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में जो हमारे एज अ मेडिसिन हमारे ह्यूमंस में इस्तेमाल होते हैं। ठीक है ना। तो chapter number third inorganic pharmaceuticals lecture number one, जिसमें सबसे पहली हेडिंग रहने वाली है हमारे पास Haematinics. क्या होते हैं ये Haematinics? हीम, ये देख लो ना, हीम, हीम वर्ड कहां से आ रहा है? हीम वर्ड हीमोग्लोबिन से आ रहा है, जो कि बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करता है? आयरन को। किसको रिप्रेजेंट करेगा ये? आयरन को रिप्रेजेंट करता है। हीमाटिनिक्स ऐसी चीजें जो हमारी बॉडी में आयरन को क्या करेंगे, बढ़ाने में हेल्प करेंगे। आयरन जितना अच्छा होगा उतना अच्छा हमारी बॉडी में पाए जाने वाला हीमोग्लोबिन उतना अच्छा वर्क करेगा। हीमोग्लोबिन का मेन काम क्या होता है? To carry oxygen. बात समझ में आ रही है? तो कहीं ना कहीं एक तरह से हम लोग कह सकते हैं हमारे खून को बढ़ाने में हेल्प करता है ये, ठीक है ना। क्या? Haematinics. तो हीमाटेनिक्स जो बेसिकली पांच हमारे कोर्स में है, हम लोग उनको ही क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। क्लियर है? उम्मीद करता हूं हर लेक्चर के जो नोट्स हैं तुम लोग डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे देता हूं वहां से उन नोट्स को कलेक्ट कर रहे होगे। बहुत से लोगों को नोट्स की प्रॉब्लम थी, I think वो अब दूर हो गई होगी। क्लियर है? ओके, तो चलते हैं, शुरुआत करते हैं। अच्छा, एक चीज और बता दूं मैं, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में समझने समझाने जैसा बहुत ही ना के बराबर है। यहां से चीजें स्टार्ट हो जाती हैं रटने वाली। हम लोग जो पढ़ रहे थे वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस या वॉल्यूमेट्रिक टाइट्रेशन वगैरह पढ़ रहे थे, उसमें हमारे कुछ चैप्टर्स, सॉरी चैप्टर्स नहीं, कुछ लेक्चर्स यानी कि कुछ टॉपिक्स हमारे अभी रह गए हैं, उनको हम बीच बीच में कवर कर दूंगा क्योंकि कोर्स आगे बढ़ रहा है, नेक्स्ट सेशन भी आने वाले हैं, तो बच्चों की डिमांड है कि पहले आगे वाला कवर करवा दिया जाए, तो ठीक है, हम पहले आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है, और इनको हम कवर कर लेते हैं जिससे कि समझने में आसानी रहे। मैं फिर बता रहा हूं, यहां से अब आगे पूरा इनऑर्गेनिक pharmaceuticals, फिर आ जाएगा हमारे पास ऑर्गेनिक फार्मास्यूटिकल, इसके बाद वाले चैप्टर। टोटल और टोटल याद करना है, लर्न करना है, या फिर यूं कह लो कि रटना है। बात समझ में आ रही है? रटना है। कैसे रटना है आओ समझते हैं, ठीक है, और बढ़ते हैं आगे। जैसे कि Haematinics, तुम लोगों को पता होना चाहिए Haematinics होते क्या हैं। तो मैंने बताया ऐसे सब्सटेंस जो हमारी बॉडी में खून को बढ़ाएंगे। खून को बढ़ाने से मतलब ये नहीं है, हमारी बॉडी में खून पांच लीटर ही होता है। कितना होता है? अप्रॉक्स फाइव लीटर। वो पांच लीटर से छह लीटर नहीं हो जाएगा, वॉल्यूम इतना ही रहेगा, लेकिन पर सेंटीमीटर या पर सेंटीमीटर क्यूबिक जो हमारा हीमोग्लोबिन की मात्रा होती है ना, ठीक है ना, उसको इंक्रीज करता है, उससे ज्यादा और कुछ नहीं है। पर देखा होगा तुम लोगों ने हीमोग्लोबिन की मात्रा जो रहती है लगभग मेल्स में तेरह से सोलह के बीच में रहती है, तेरह सोलह या सत्रह के बीच में रहती है। तो उसको ये मेंटेन करने में हेल्प करते हैं कौन, Haematinics. हम लोग आयरन को किसी ना किसी रूप में अपने डेली खाने में ले रहे हैं, लेकिन इनके बावजूद अगर किसी वजह से कोई डिजीज हो जाती है, चोट लग जाती है, किसी भी वजह से अगर खून की कमी हो रही है, यानी कि हीमोग्लोबिन की कमी हो रही है, उस केस में जो यहाँ पे फाइव एग्जाम्पल्स हम लोग डिस्कस करेंगे उनका हम लोग क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। पहली चीज। दूसरी चीज, एक चीज ध्यान रखो बच्चों यहाँ पर कि इसमें जो भी हम यूज की बात करेंगे ना, एक के यूज पढ़ लो, वो पांचों में तुम उस यूज को लिख सकते हो, ठीक है ना। मैं एक एक दो दो लिखूंगा, ठीक है, उसमें जरूरी नहीं कि हर किसी का यूज तुम लोग अलग से इस्तेमाल करो। स्टोरेज लगभग सबका एक जैसा ही होता है, एक का भूल जाओ तो उसको दूसरे वाले में लिख सकते हो, ज्यादा दिक्कत नहीं है। लिखने के पर्पज से, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबका एग्जैक्ट याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज हम Haematinics पढ़ रहे हैं, उसके पांच एग्जाम्पल है, तो उसमें पहली चीज क्या है यूज, और दूसरी चीज क्या आ गई हमारे पास स्टोरेज। ये लगभग लगभग सेम रहता है। इवन यहाँ तक कि जो आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं वो भी लगभग क्या रहती हैं, सेम रहती हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी समझते हो? फिजिकल प्रॉपर्टी मतलब कैसा दिख रहा है, उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है, बॉइलिंग पॉइंट क्या है, वगैरह वगैरह। ओके, मैं बताता चलूंगा। तो स्टार्ट करते हैं haematinics. These are the substance required in the formation of blood. Blood के फॉर्मेशन में इनकी जरूरत होती है by increasing the concentration of haemoglobin. देखो मेन काम क्या है, कंसंट्रेशन ऑफ हीमोग्लोबिन। अल्टीमेटली बात हो रही है आयरन की, उसको ही इंक्रीज करते हैं। And used for treatment of anaemia. देखो बच्चों एक चीज बता दूं मैं, अनीमिया एक जनरल टर्म इस्तेमाल हो जाता है आयरन की कमी के लिए, जनरल टर्म इस्तेमाल हो जाता है आयरन की कमी के लिए। ये कई वजह से हो सकती है और कई टाइप की हो सकती है, उनमें सब में एक दिक्कत आएगी हीमोग्लोबिन की कमी। बात समझ में आ रही है? ठीक है। Anaemia can occur when the balance between, कब हो जाता है, when the balance between the production and destruction of RBCs is disturb. देखो हमारी बॉडी में जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं आरबीसी, जो आरबीसी होती है उसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो होती है एक सौ बीस दिन की। एक सौ बीस दिन के बाद ये स्प्लीन में जाके, स्प्लीन, स्प्लीन समझते हो, स्प्लीन में जाकर के ये आरबीसी जो मर जाती हैं और स्प्लीन के अंदर जाके समा जाती हैं, ठीक है। स्प्लीन को हम लोग कब्रिस्तान ऑफ आरबीसी भी कहते हैं, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी। क्या कहते हैं? Graveyard of RBC.
ठीक है, अब हो क्या रहा है, आरबीसी तो मर रहे हैं, साथ में लगातार हमारे बोन मैरो से ये पैदा भी होते चले जा रहे हैं। लेकिन अगर इनका टूटना और बनना बिगड़ जाए, मान लो टूट ज्यादा रहे हैं, डिस्ट्रॉय ज्यादा हो रहे हैं, बन कम रहे हैं, तो खून की कमी हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? अब देखो क्यों होता है ये बैलेंस बिगड़ता कब कब है। ब्लड लॉस है ना, कोई चोट वगैरह लग जाए, अचानक से शरीर से बहुत ज्यादा खून निकल जाए, उस केस में हो सकता है। एक्यूट और क्रोनिक है ना, एक्यूट होता है, क्रोनिक होता है बहुत लंबे समय से कोई चीज हो रही है, और एक्यूट मतलब एकदम बहुत ज्यादा एकदम से हो गया तुम्हारा। Impaired red cell formation, impaired मतलब डिस्टर्ब्ड, प्रॉपर ना होना, इंपेयर्ड मतलब जो चीज प्रॉपर नहीं है, रेड सेल का फॉर्मेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है, क्यों? Because of deficiency of iron. ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व या फॉलिक एसिड की कमी से हो सकता है। बोन मैरो डिप्रेशन, डिप्रेशन मतलब जहां बोन मैरो, जहां पर ये आरबीसी बनती हैं वो जगह को हम लोग क्या कहते हैं, बोन मैरो, है ना। बोन मैरो पता ना क्या होता है, बोन के जब बड़ी बड़ी बोन्स होती हैं, ठीक है, इस टाइप से बोन रहती है, इसको काट दें तो बीच में तुमको पता है ना अंदर होलो रहता है, यहीं पर बोन मैरो भरा रहता है, यहीं पर हमारी क्या बनती है, रेड ब्लड सेल्स बनती हैं। इनका डिप्रेशन हो जाएगा, यहां पर ये काम करना बंद कर देती हैं, कम कर देती हैं। ऐसी सिचुएशन को हम लोग कहते हैं हाइपोप्लास्टिक अनीमिया। क्या कहते हैं, हाइपोप्लास्टिक अनीमिया। ओके, फिर कह रहा है erythropoietin deficiency, red blood formation के लिए जो प्रोटीन होती है उसकी डेफिशिएंसी हो जाए तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, erythropoietin deficiency. Increase destruction of RBC, इसको हम लोग कहते हैं हीमोलिटिक अनीमिया। देखो होगा अनीमिया ही, किस वजह से हो रहा वो एक बात अलग हो जाएगी। तो जब इसके यूज आएंगे हीमाटेनिक के पांच जो तुम याद करोगे उसमें कोई भी यूज बोलता है तो तुम ये सब नाम लिख सकते हो। हम लोग यूज करते हैं इसको डेफिशिएंसी ऑफ आयरन में, विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी में, बोन मैरो डिप्रेशन में यूज कर लेते हैं, एरिथ्रोपोइटिन डेफिशिएंसी में यूज कर लेते हैं। तो यूज को हम लोग इस तरीके से बना करके लिख सकते हैं। क्लियर है? यहां से सारी चीजें हमारी याद करने वाली स्टार्ट होती हैं। Okay, some examples of haematinics are, ये जो पांच एग्जाम्पल हैं यहां पर हीमाटेनिक्स के, ये हमारे कोर्स में मौजूद हैं। होते बहुत सारे और भी होंगे, बट ये हमारे कहाँ है, कोर्स में। Ferrous sulphate, ferrous fumerate, ferric ammonium citrate, ferrous ascorbate and carbonyl iron. ये पांच हमारे कोर्स में, इनको हम लोग बारी बारी से पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। मैं फिर, फिर बताया मैंने कि यहां पर समझाने जैसा कुछ नहीं है, मैं चीजें समझाऊंगा इसलिए ताकि चीजों को दिमाग में रख करके आप उसको समझ सको कि हाँ ऐसी कोई चीज थी हीमाटिनिक्स। जब एक टीचर बोल रहा है तो दिमाग में आपके रिटेन करना आसान हो जाएगा। Ferrous sulphate F E S O four dot seven H two O, ठीक है। Ferrous sulphate contain large range of salt with formula. Ferrous sulphate ना एक सॉल्ट का बहुत बड़ा फॉर्मूला है, जिसमें क्या होता है, F E S O four तो होता ही होता है, एक्स एच टू ओ, ये जो एक्स की वैल्यू है ये वेरी कर सकती है, सेवन एट नाइन टेन अलग अलग हो सकती है। They exist commonly as heptahydrate, hepta मतलब सेवन, ज्यादातर ये सेवन रहता है, but known for several value of X, लेकिन ये एक्स की कई वैल्यू के लिए जाना जाता है। The hydrated form is used medically to treat iron deficiency. ये जो हाइड्रेटेड फॉर्म है यानी कि पानी, हाइड्रेट मतलब ferrous sulphate के साथ जो पानी लगा हुआ है, ये, ये वाले रूप जो होता है इस्तेमाल होता है medically to treat iron deficiency. It is also known as green vitriol. देखो ये इसको अगर तुम देखोगे, एनालाइज करोगे, पाउडर ही कुछ ऐसा दिख रहा है, देख रहे हो ये हरा हरा है, इसी वजह से इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रीन विट्रियोल। अगर ferrous sulphate देखने को मिलेगा तुम लोगों को तो वो कैसा होगा, कुछ ऐसा हरा हरा होने वाला है, इसकी वजह से इसका नाम क्या पड़ा, ग्रीन विट्रियोल। प्रिपरेशन की बात करें कि ferrous sulphate प्रिपेयर कैसे किया जाता है, तो देखो मैंने क्या कहा, यहां से हमें क्या करना है, केवल और केवल लर्निंग स्टार्ट होने वाली है। The best grade of ferrous sulphate. अच्छा अगर मान लो भूल जाओ, ये सब चीजें नहीं लिखना चाहते हो बच्चा ना लिखे, डायरेक्ट या ये लिखे कि ऐसे प्रिपेयर करेंगे, खेल खत्म एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन अच्छे नंबर चाहिए, ज्यादा मार्क्स चाहिए, तो बातें थोड़ी सी ऐड करनी पड़ेंगी। आओ देखते हैं, कह रहा है बेस्ट ग्रेड, सबसे अच्छा ferrous sulphate is prepared, prepare किया जाता है डिसॉल्विंग आयरन। आयरन को हम डिसॉल्व कर रहे हैं, घोल रहे हैं किसके अंदर, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर। किसके अंदर घोल दे रहे हैं, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर, विच प्रोड्यूसेस एफरविसेंस, जो कि क्या करेगा, एफरविसेंस यानी कि बुलबुले, ये एच टू के गैस जो होती है वो बाहर निकलती है। देयर आफ्टर, उसके बाद द सोल्यूशन इज फिल्टर्ड, उसको हम छान लेंगे, कंसंट्रेट करेंगे, सुखाएंगे तो धीरे धीरे कंसंट्रेट होता चला जाएगा, ठंडा करेंगे रूम टेम्परेचर पर to separate out the green crystal. जैसे ही ठंडा करके हटाएंगे तो ग्रीन क्रिस्टल हमको कुछ इस टाइप से ये मिल जाएंगे। क्लियर है प्रिपरेशन क्या हुआ? अच्छा प्रिपरेशन एटलीस्ट एक तो याद करनी है, एक से ज्यादा याद कर लो किसी किसी में अगर हो तो अच्छी बात है, अदरवाइज एक प्रिपरेशन पक्का याद करनी है। Okay, it can also be prepared by action of water and atmospheric air air on iron pyrite, यानी कि हम एफ ई एच टू, ये क्या है, आयरन पायराइट, इसके ऊपर अगर हम ऑक्सीजन, एटमॉस्फेरिक एयर और पानी का यूज करें तो भी हमको क्या मिल जाता है, ferrous sulphate मिल जाएगा। क्लियर है? दो प्रिपरेशन, कोई एक याद रखनी है। अब मैंने बताया फिजिकल प्रॉपर्टी वेरी इजी, कलर पता ही चल गया, मैंने इसीलिए कलर सामने रखा है। कैसा है? ब्लूइश ग्रीन, ऑर्डरलेस, स्मेल नहीं है, टेस्टलेस, टेस्ट नहीं होता है, सॉल्युबल इन वाटर, वाटर में सॉल्युबल है। Crystal oxidizes on exposure to air form brown patches. अगर इसको हम हवा में रखे रहेंगे तो हवा धीरे धीरे इसको क्या कर देगी, ऑक्सीडाइज कर देगी और ब्राउन पैच बनने स्टार्ट हो जाएंगे। क्या बनने स्टार्ट हो जाएंगे? Brown patches. तो इस तरीके से ये इसकी क्या हो जाती है, फिजिकल प्रॉपर्टी। तो बातें समझ में आ रही है हमें क्या क्या करना है इसके बारे में। प्रिपरेशन हो गई, फिजिकल प्रॉपर्टी हो गई, नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी अगर कुछ है तो, नहीं है तो कोई बात नहीं। <clears throat> क्या कह रहा है? इट शोज कंप्लीट डिहाइड्रेशन, पूरा पूरा वाटर मॉलिक्यूल इसके अंदर से निकल जाएगा अगर हम इसको 300 डिग्री पर हीट कर दे। ठीक है, क्या कर दिया हमने इसको F E S O four dot seven H two O था, इसको मैंने क्या किया 300 डिग्री सेंटीग्रेड पे हीट कर दिया। तो हुआ क्या, अब मेरे पास क्या बचा, F E S O four, पूरा पूरा वाटर मॉलिक्यूल निकल गया। ठीक है, फर्दर हीटिंग, अगर मैं इसको और हीट करता चला जाऊं तो ये क्या कह रहा है, कह रहा है फेरिक ऑक्साइड में बदल जाएगा, F E two O three, किसमें बदल गया ये, ferric oxide, sulphur dioxide and sulphur trioxide. और साथ साथ में क्या मिलने वाले हैं, S O two plus plus S O three मिल जाएंगे हमें। ठीक है, तो नाम से इस तरीके से बना सकते हो और नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, जस्ट याद करो। With sodium carbonate solution it produces carbon dioxide gas. अगर इसी को मैं किसमें मिला दूं, sodium carbonate N A two C O three, किसके साथ, ferrous sulphate मिला दूं, ferrous sulphate के साथ, तो मेरे को क्या मिल जाएगी, सी ओ टू गैस मिलेगी। ये इसकी एक केमिकल प्रॉपर्टी हो गई। विद नाइट्रिक एसिड रिएक्शन खुद भी बना सकते हो मेरे ख्याल से, एच एन ओ थ्री है ना, साथ में क्या लिख दोगे, ferrous sulphate F E S O four, दिख रहा है, ये तो दिख रही है एफ ई एस ओ फोर है ना, F E S O four साथ में एच एन ओ थ्री, क्या दे रहा है ये, it form black coloured nitroso ferrous sulphate. ठीक है, तो इसको कुछ बच्चे चाहें तो जैसे मैं बता दूं, जैसे पॉइंट नंबर थर्ड है, इसको तुम लोग ऐसे याद कर सकते हो, F E S O four plus nitric acid H N O three, जिनको नाम याद है, क्या दे रहा है मेरे को ये, nitroso ferrous sulphate, nitroso ferrous sulphate दे रहा है हमको ये, ठीक है ना। और ये कैसा है, ये ब्लैक कलर का है।
कैसा है ये? ब्लैक कलर का है। क्लियर है? It act as reducing agent. ये कैसे बिहेव कर रहा है? रिड्यूसिंग एजेंट कैसे पता? डीकलराइज कर देता है पोटेशियम परमैंगनेट को और कन्वर्ट कर देता है पोटेशियम डाइक्रोमेट को इनटू ग्रीन में। ठीक है ना, इसको डीकलराइज कर रहा है और उसको ग्रीन कलर में कन्वर्ट कर दे रहा है। तो ये इसकी दो तीन चार पांच जो भी केमिकल प्रॉपर्टी तुम याद कर सकते हो वो तुमको याद करनी है। कोशिश करो कि सारे याद करो, नंबर अच्छे आएंगे। स्टोरेज की बात करें तो जैसा कि हमने अभी देखा था पीछे, इसकी प्रॉपर्टी देखी थी हमने कि आ, हवा लगते ही ये क्या हो जाता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो इसकी वजह से इसे as it is oxidise by air therefore should be stored, हमें इसे स्टोर करना चाहिए air tight light protecting container, जहां पे एयर ना जाए और लाइट ना जाए, ऐसे कंटेनर में हमको इन्हें प्रोटेक्ट करना चाहिए। The container should be clean and dry. अब ये तो ऑब्वियस ही बात है। देखो दो तीन बातें स्टोरेज में लिख सकते हो। आ, क्या एयर टाइट कंटेनर होना चाहिए, लाइट नहीं जानी चाहिए, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, कंटेनर क्लीन और ड्राई होना चाहिए, हमें उसे फ्रीज नहीं करना, हमें उसे हीट नहीं करना। ये कुछ जनरल बातें तुम लोग एग्जाम में अगर हर किसी का स्टोरेज एग्जैक्ट याद नहीं रहता है, क्योंकि धीरे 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 कभी कभी दो सौ ढाई सौ ड्रग्स हो जाएंगे, तो एक जनरल स्टोरेज याद कर लो, वो सब में आप क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। क्लियर है? Uses, used for iron deficiency. अब देखो यूजेस मैंने यहाँ एक लिख दिया, जो स्टार्टिंग में समझाया था ना मैंने कहाँ कहाँ पे इसका इस्तेमाल है Haematinics, वो सब यहाँ पे तुम लोग क्या कर सकते हो, लिख सकते हो। अब बात एक चीज ध्यान रखना, एग्जाम में कोई एक आएगा, ये पांच थे, पांच में से कोई एक आएगा, तो जितना पांचों का निचोड़ तुम्हें याद होगा ना वो सब भर देना। बात समझ में आ रही है? ये नहीं कि अरे यार उसी का क्या था उसी का सोचना है, नहीं, उसकी प्रिपरेशन तुम्हें याद होनी चाहिए एग्जैक्टली क्या थी, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी एक दो याद होनी चाहिए एग्जैक्टली क्या थी, स्टोरेज यूजेज ये ये सब ना थोड़ा सा मन से बना के भी लिख सकते हो। बात समझ में आ रही है? लेकिन हाँ बिल्कुल तुक्केबाजी मत कर देना। क्लियर है? फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन, इसका क्या मतलब होता है कि आखिरकार कि आखिरकार मार्केट में ये किस रूप में अवेलेबल है। तो देखिए हम लोग जरा, मार्केट में ये टैबलेट की फॉर्म में है, मार्केट में ये सॉल्यूशन के रूप में अवेलेबल है, यानी कि मार्केट मतलब हम लोग इसे किस रूप में बनाते हैं जिससे कि पेशेंट इसको इस्तेमाल कर सके। अब उसके आगे अगर ये याद रहे तो अच्छी बात, मैंने पहले वाले में लिख दिया, बाकियों में नहीं लिखा है। अदरवाइज फार्मास्यूटिकल फॉर्म, जो फॉर्मुलेशन होती है उसमें तुम्हें नाम देना होता है ferrous sulphate tablet, ferrous sulphate oral solution, काफी है इतना, ठीक है ना। उसके आगे अगर और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो तो ये ऐड कर सकते हो कि कितना कितना मौजूद है चीजें, और टफ टफ मतलब याद करने के लिए काफी सारी चीजें हो जाएंगी। अदरवाइज इतना याद रखो। और फॉर्मुलेशन भी ज्यादा देखो टैबलेट, सिरप, सोल्यूशन यही बनता है सबका, तो ये याद रखना भी हमारे लिए क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। ब्रांड नेम की बात करें अगर तो ब्रांड नेम की बात करें अगर तो देखो बच्चों ब्रांड नेम में कुछ याद है तो अच्छी बात है, अदरवाइज जैसे कि यहाँ पे हमारे पास क्या फेरस है, ठीक है, तो इसको ब्रांड ने मतलब मार्केट में किस रूप से अवेलेबल हम बोल देते हैं आयरन सप्लीमेंट दे दो, फेरसूल दे दो, ठीक है, फेरसूल दे दो। अदरवाइज अगर ब्रांड नेम मैं बता रहा हूं उसको, ठीक है ना, हर बार अप्लाई मत करना, भूल जाओ अगर तो। जैसे कि ferrous sulphate है तो क्या कर, लिख दिया तुमने, एफीसल, फीसल लिख दिया, ठीक है, ferrous sulphate है, फेर सल्फ कर दिया। मतलब एक बार को अगर ब्रांड नेम भूल जाते हो तो मन से कुछ बना के लिख सकते हो, पेपर नहीं खाली छोड़ना एग्जाम में। बात समझ में आई? कुछ ना कुछ मन से बना के लिखना है उस केस में अगर भूल जाते हो तो, हर बार ही नहीं लिखना ये, ठीक है ना, टीचर को पता रहता है क्या है क्या नहीं है, तब भी एक बार को क्या कर सकते हो, लिख सकते हो कि हाँ कि ऐसी कोई चीज़ है। कई बार ऐसा होता है मिलते जुलते नाम मिल जाते हैं, होते जो हमको पता नहीं होते हैं, हमने तो यहाँ दो तीन पढ़े लेकिन कई सारे होते हैं मार्केट में, तो मिलते जुलते नाम कई बार मिल जाते हैं, इसीलिए बता रहा हूँ मैं ये, ठीक है ना। ये मत समझना कि टीचर को क्या पता होगा, टीचर को पता होता है, ठीक है, लेकिन तुम लोग इसको छोड़ोगे नहीं। क्लियर है? तो इस तरीके से ये छह सात चीजें, अगला ferrous fumerate आ गया, देखो कितनी चीजें हो गई, हम काउंट करने जा रहे हैं यहाँ पर। ferrous fumerate एक तरह से हम लोग कह सकते हैं ये हमने क्या किया, इंट्रो किया, इंट्रो मतलब एक पार्ट, प्रिपरेशन दूसरा पार्ट, फिजिकल प्रॉपर्टी तीसरा पार्ट, केमिकल प्रॉपर्टी चौथा पार्ट, स्टोरेज पांचवा पार्ट, यूजेस छठा पार्ट, और देन आता है हमारे पास सातवां, और देन ये आता है हमारे पास आठवां। तो लगभग लगभग अगर एक लेंदी क्वेश्चन आ जाता है तो ये आठ पॉइंट्स तुम्हें क्या करने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे। अब मेरा सवाल फिर से वही वाला है, अब इसमें बताओ बच्चों, इसमें टीचर को एक्सप्लेन क्या करना है। तो यहां पर टीचर का रोल है, टीचर, हाँ टीचर तुमको ये नोट्स प्रोवाइड करवाएगा, एक बार एक्सप्लेन कर देगा, यानी कि टीचर का रोल टेन से ट्वेंटी परसेंट है। अस्सी परसेंट तुम्हारे ऊपर आ जाती है बात कि तुमको बैठ करके इसे क्या करना है, लर्न करना है, याद करना है। बात समझ में आ रही है? ड्रग्स अभी धीरे धीरे काफी सारे आ जाएंगे, दो सौ ढाई सौ ड्रग्स आ जाएंगे, ठीक है। तो अभी से लर्न करना स्टार्ट कर दो, वरना लास्ट में जाके एकदम से याद करने में बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी। चलो आगे बढ़ते हैं। ferrous fumerate अब फटाफट करेंगे, ठीक है ना, जहां समझाने वाली बात आएगी समझाता चलूंगा, अदरवाइज तो कलर देख ही रहे हो किस टाइप से है, रेडिश ब्राउन सा दिखाई दे रहा है हमको ये, है ना। तो एक बार कलर सामने रहेगा तो क्या रहता है, थोड़ा देखना अच्छा लगता है। अच्छा ये था ferrous fumerate, मैंने देखा था रेड कलर का था, वो ग्रीन विट्रियोल हरा हरा था।
इसको हम आयरन टू फ्यूमरेट भी कहते हैं। टू इसका क्या है, ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है ना, also known as ferrous fumerate. Iron two fumarate को ferrous fumerate भी कहा जाता है। It is iron two salt of fumaric acid. अब देखो ये फ्यूमेरिक एसिड है, इसको अगर मैं खोल दूं तो C H double bond C H C O O और सी ओ ओ, ठीक है ना। तो यहां पर जो एक एक हट करके ना माइनस, यहां पर क्या लग जाते हैं मेरे पास, एफ ही लग जाता है। क्या लग जाएगा, एफ ही लग जाता है। तो ये मेरे पास क्या बन जाता है, iron salt of fumaric acid. इस फ्यूमेरिक एसिड का सॉल्ट होता है कौन, ferrous fumerate. ऑकरिंग एज कैसे होता है, रेडिश ऑरेंज, दिख रहा है हमको ये रेडिश ऑरेंज है पाउडर, रेडिश ऑरेंज पाउडर। देखो पाउडर बोलते ही हमको एक चीज दिख गई, क्रिस्टल फॉर्म में भी होगा और ये पाउडर फॉर्म में भी है। कलर रेडिश ब्राउन हो गए। तीन फिजिकल प्रॉपर्टी तो यहीं से निकल आई। बात समझ में आ रही है। प्रिपरेशन की बात करें तो कह रहा है एनहाइड्रस, बिना पानी वाला, ferrous fumarate is prepared by, prepare किया जाता है by mixing a water soluble ferrous salt. एक फेरस साल्ट ले लेंगे जो कि वाटर सॉल्युबल होगा, and water soluble salt of fumaric acid, इस फ्यूमेरिक एसिड का कोई वाटर सॉल्युबल साल्ट ले लेंगे। इन दोनों को हम लोग आपस में मिला देंगे in aqueous medium at temperature 70 degree centigrade, और इस तरीके से हमारे पास क्या होता है, ये प्रिपेयर हो जाता है। क्लियर है? तो सिंपल है, फेरस साल्ट और fumaric salt, ferrous salt and fumaric salt को मिक्स करवा देंगे, क्या मिल जाएगा, ferrous fumerate मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, ferrous fumerate. क्लियर है? आओ आगे देखें। Physical property, it is reddish brown, दिख रहा है, ऑर्डरलेस, स्मेल नहीं होती है, सॉल्युबल इन वाटर है, sorry not soluble in water, पानी के अंदर घुलेगा नहीं ये। बेसिक इन नेचर, कैसा है ये, इसका नेचर कैसा है, बेसिक, ठीक है, कैसा है इसका नेचर, बेसिक है। तो ये होगी इसकी क्या, फिजिकल प्रॉपर्टी। आगे देखते हैं chemical property, stable to oxidation and hydration, जल्दी से हवा में ना तो ऑक्सीडाइज होगा ना जल्दी से मॉइस्चर को ये एब्जॉर्ब करता है। It is stable in hot and humid, गर्म और नम एनवायरनमेंट में स्टेबल रहता है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। As compare to ferrous sulphate, जो ferrous sulphate से कंपेयर कराएं उसके कंपैरिजन में ये काफी स्टेबल है। बात समझ में आ रही है। स्टोरेज की बात करें, it should be stored in clean dry and well close container, ठीक है। It should be kept in cool place, ठीक है। मैंने जैसे बताया स्टोरेज में आप जनरल बातें लिख सकते हो अगर किसी में कोई खास चीज नहीं है तो। यूज की बात करें तो यूज में वही सारी बातें आ जाएंगी। Iron, treat iron deficiency anaemia, treat pernicious anaemia. Anaemia में ही है तो अनीमिया के कई सारे रूप यहाँ पे लिख सकते हो, वो हमारे पास क्या हो जाएगा, यूज हो जाएगा। क्लियर है। Pharmaceutical formulation, ferrous fumarate syrup British pharmacopoeia के हिसाब से बनाया जाता है। Ferrous fumarate and folic acid tablet, tablet और सिरप के रूप में मार्केट में अवेलेबल है। इसके ब्रांड नेम की बात करें तो ह्यूमोसाइट, फेराटीडी और फियोसॉल के नाम से ये मार्केट में क्या है, अवेलेबल है। क्लियर है बातें।
ओके, पॉज करके चाहो तो साथ साथ में नोट्स बना सकते हो, ठीक है, और समझ सकते हो इसको। अदरवाइज नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है जो मैं यहां पढ़ा रहा हूं। तीसरे पे आते हैं ferric ammonium citrate. Ferric ammonium citrate, इसको हम कहते हैं आयरन थ्री अमोनियम सिट्रेट। यहां पर आयरन का जो ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो कितना होता है, प्लस का थ्री होता है। ये कॉम्प्लेक्स साल्ट है ऑफ अनडिटरमाइंड स्ट्रक्चर। इसका स्ट्रक्चर अभी तक क्लियर नहीं है, होगा कुछ ना कुछ, बट अभी तक एग्जैक्टली साइंटिस्ट लोग पता नहीं लगा पाए हैं। It is composed of 16.5 to 18.5% iron. इसके अंदर लगभग, ठीक है, इतना आयरन होता है, 9% अमोनिया होती है और 65% लगभग क्या पाया जाता है इसके अंदर, सिट्रिक एसिड होता है। It is reddish brown, reddish brown भी हो सकता है और ब्राउनिश येलो पाउडर। मैंने ब्राउनिश येलो वाला दिखा दिया यहाँ पर, रेडिश ब्राउन वाला नहीं दिखाया। तो रेडिश ब्राउन और ब्राउनिश येलो दोनों हो सकते हैं। नेट पर सर्च करते वक्त फिर ये मत कहना कि सर रेडिश ब्राउन भी होता है, होता है मुझे पता है, बट मैंने यहाँ पर ब्राउनिश येलो वाला पाउडर दिखा दिया है। क्लियर है? कुछ पाउडर ये ऐसा दिखाई पड़ता है हमको। आगे आते हैं, प्रिपरेशन की बात करें। ओके, तो क्या कह रहा है, ferrous sulphate और सोडियम हाइड्रोक्साइड, लिखते चलें। ferrous sulphate है ना, F E two S O four whole thrice sodium hydroxide N A O H, इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या मिल जाएगा, फेरिक हाइड्रोक्साइड। क्या मिल गया, फेरिक हाइड्रोक्साइड और सोडियम सल्फेट उधर पे अलग निकल गया। फिर हम लोग क्या करेंगे, ये जो सोल्यूशन यहाँ मिल गया मेरे को, साथ में यहाँ पे क्या सोडियम सल्फेट भी है ना, फिल्टर कर लेंगे इसको। Filter the solution and dissolved in citric acid. कहां मिला देंगे इसे, सिट्रिक एसिड के अंदर। क्लियर है? स्मॉल अमाउंट ऑफ अमोनिया, एक छोटा सा ammonia is also added to remove undissolved ferric hydroxide. जब हमने इसको डिसॉल्व करवाया, अगर कोई अनडिसॉल्व बिना घुला हुआ फेरिक हाइड्रोक्साइड होगा तो वो अमोनिया के साथ रिएक्ट करके बाहर हो जाएगा। सॉल्यूशन को फिर फिल्टर कर लेंगे। Filtrate is clear reddish brown in colour. कैसा होगा, रेडिश ब्राउन इन कलर होगा। इट इज ड्राइड, सुखा लेंगे इसे 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे and then removed out as scale. Scale मतलब समझ रहे हो ना, ये ऐसे, अ, पपड़ी टाइप से रहती है, पपड़ी, पपड़ी समझते हो ना, जम जाती है जो, तो हम लोग उसको खुरच लेते हैं तो स्केल के रूप में क्या होती है, ये बाहर निकल आती है। क्लियर है? आगे आते हैं physical property. Reddish brown to brownish yellow powder एक पहली मिल गई, सॉल्युबल है पानी के अंदर। डेलिक्यूशेंट, डेलिक्यूशेंट क्या बताया था, सराउंडिंग से मॉइस्चर खींचेगा, ये सराउंडिंग से मॉइस्चर खींचता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेलिक्यूशेंट। टेस्ट इज एस्ट्रिंजेंट, कसैला है ना, बड़ा अजीब सा होता है, कसैला बोलते हैं इसे, सुना है कसैला, खाने में कसैला है तो वो एस्ट्रिंजेंट टेस्ट कहलाता है। स्टोरेज की बात करें, it should be stored in well close container protecting from light. ठीक है, हमें वेल क्लोज कंटेनर में रखना चाहिए लाइट से बचाते हुए। It should not be stored above 30 degree centigrade, 30 degree centigrade के ऊपर हमें इसको नहीं रखना है। It should not be frozen, उसको हमें जमाना भी नहीं है। क्लियर है?
Use in iron deficiency, साथ में तीन चार यूज और लगा देना इसमें जो मैंने बताए हैं। फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन की बात करें तो टैबलेट और सोल्यूशन के रूप में है ये, नाम लिख देना आगे और टैबलेट नाम लिख देना आगे। और सोल्यूशन ब्रांड की बात करें तो मार्केट में डेरिटॉन, जेरिटॉल लिक्विड के नाम से ये क्या है, पाए जाते हैं, मिलते हैं मार्केट में हम लोगों को, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट आता है फोर्थ, ferrous ascorbate. नेक्स्ट क्या आ गया हमारे पास, फोर्थ आ जाता है ferrous ascorbate. ओके, तो ferrous ascorbate is a combination of vitamin C and iron. किसका कॉम्बिनेशन है ये? विटामिन सी का और आयरन का। तो फेरम और iron helps to replenish the iron store in human body. करते क्या है, जो आयरन वाला पार्ट है वो हमारी बॉडी में जो आयरन की कमी हो गई है उसको रिप्लेनिश कर रहा है। रिप्लेनिश मतलब वापस से पूरा करेगा। Ascorbate contain vitamin C that improve, जो विटामिन सी होता है वो इंप्रूव करता है iron level in body by increasing its absorption from different sources. Vitamin C का रोल यहां समझ में आ रहा है, अलग अलग सोर्सेज जो खाना खाते हैं हम लोग उनके अंदर जो आयरन है उसमें से खींच करके एब्जॉर्ब कराने में हमारी बॉडी में हेल्प करता है कौन? Vitamin C. Vitamin C खींचेगा ना, जो भी हम खा रहे हैं उसके अंदर आयरन छुपा हुआ है तो खींच खींच के एब्जॉर्ब करवाएगा हमारे इंटेस्टाइन में। क्लियर है? ओके, प्रिपरेशन की बात करें अगर, द अल्काली और अल्कलिन अर्थ मेटल साल्ट्स है ना, अल्काली कौन होते हैं? ग्रुप वन, ग्रुप टू, इसके जो साल्ट होते हैं या उसके हाइड्रोक्साइड जो होंगे या उसके जो ओ एच हाइड्रोक्साइड वाला पार्ट होगा, are reacted with ferrous sulphate. किससे रिएक्ट करेंगे? Ferrous sulphate F E S O four से, to get corresponding ferrous salt. हमको क्या मिल जाएगा? करस्पॉन्डिंग फेरस साल्ट मिल जाएगा, which are reacted with ascorbic acid. फिर फर्दर हम किससे रिएक्ट कराएंगे उसे? एस्कॉर्बिक एसिड से, एक्वस मीडियम में एट स्लाइटली एसिडिक और न्यूट्रल कंडीशन में। उसके बाद उसको फिल्टर कर, करेंगे और हमको क्या मिल जाएगा? एस्कॉर्बेट इन मदर लिक्वर, जो हमारा मेन सॉल्यूशन था उसके अंदर हमको क्या मिल जाएगा? एस्कॉर्बेट मिल जाएगा। अच्छा, ये थोड़ा सा लाइन में लिख दिया मैंने, इसको थोड़ा सा चाहो तो तोड़ लेना कि हम लोग स्टार्टिंग में क्या कर रहे हैं। ferrous sulphate लिखना प्लस अल्काली मेटल साल्ट या अल्कलिन अर्थ मेटल साल्ट, ठीक है। मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूज मत करना, जैसे कि ऐसे लिख लेना स्टार्टिंग में अल्काली Metal salt plus ferrous sulphate, ठीक है ना। फिर नीचे एरो लगा लोगे, तरीका तो पता ही है जैसे मैं कैसे लिखवाता हूं मैं, ठीक है ना, ठीक है। और किसमें, which reacted with ascorbic acid in aqueous medium slightly acidic, फिर नीचे क्या करोगे, एस्कॉर्बिक एसिड लिख करके लास्ट में ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो प्रिपरेशन याद करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। कलर इसका देख ही पा रहे होगे किस तरीके से है, पर्पल कलर में जा रहा है हल्का हल्का ये। ओके, आगे आते हैं। स्टोरेज की बात करें, it should be stored in air tight container. कहां इसको रखना है, एयर टाइट कंटेनर के अंदर, protecting from light. It should be kept at room temperature. Use मैंने बताया, यूज कॉमन है, iron deficiency, treatment of anaemia. Pharmaceutical formulation, ferrous ascorbate capsule के रूप में आता है, ferrous ascorbate सिरप के रूप में पाया जा रहा है। क्लियर है? पाया जा रहा है मतलब बन के आते हैं। ब्रांड्स की बात करें, एस्कोफर कैप्सूल या आयरन एस्कॉर्बेट कैप्सूल के नाम से मार्केट में ये पाए जाते हैं, फेमस है। क्लियर है? Okay, carbonyl iron, fifth one. Carbonyl iron is a highly pure iron prepared by chemical decomposition of purified iron. ठीक है ना, carbonyl iron क्या है? <clears throat> हाईली प्योर, बहुत ही प्योर आयरन है। कैसे प्रिपेयर किया जा रहा है? By chemical decomposition of purified iron pentacarbonyl. जो पेंटाकार्बोनिल है, आयरन पेंटाकार्बोनिल, क्या नाम है? प्यूरिफाइड आयरन पेंटाकार्बोनिल है। इसको, इसके थ्रू हम लोग क्या बना रहे हैं? carbonyl iron बना, बना रहे हैं। carbonyl iron कुछ और नहीं है, very pure form of iron है। It is a grey powder, grey powder देख सकते हो, composed of spherical micro particles. Obviously बात है, इसको बहुत महीन महीन पार्टिकल्स होंगे जो हमको ऐसे समझ में नहीं आ रहा, हम तो पाउडर समझ रहे हैं उसको। It should be stored in air tight container at room temperature. खेल खत्म। Use at dietary iron supplementary, treat iron deficiency anaemia. Use तो देखो सब में बराबरी है, सेम ही है, एक ही जैसे हैं, बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट के रूप में है, ओरल सस्पेंशन के रूप में है। मार्केट प्रिपरेशन की बात करें तो फियोसोल और इकारसी करके या आईकारसी के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल है। क्लियर है? ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर एंटासिड। तो तुम लोग मेरे ख्याल से इस लेक्चर से एक बात समझ में आ गई होगी कि अब जो हमारी फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री चलने वाली है वो पूरी तरीके से ऐसे ही चलेगी, ठीक है। अगर पढ़ाई शुरू नहीं की है तो कर दो, ठीक है। वॉल्यूमेट्रिक टाइट्रेशन के जो कुछ लेक्चर्स एक दो बच, बच गए हैं, दो तीन रह गए हैं, उनको मैं करवा दूंगा, इसी बीच में करवा दूंगा, ठीक है। ऑलमोस्ट रेडी है, उनको थोड़ा सा बनाने में टाइम लगता है, थोड़ा सा टाइम लग रहा है, और ये अब तुम्हारे जल्दी नेक्स्ट एग्जाम में भी आएंगे, तो इसकी तैयारी शुरू कर दो। मैं कोशिश करूंगा कि पर डे एक एक टॉपिक लेता हुआ चलूं, ठीक है। एक दिन Haematinics, एक दिन एंटासिड, ठीक है, एक दिन डेंटल प्रोडक्ट, तो एक चार से पाँच दिनों में एक चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा और जैन एंड तक सारे के सारे लेक्चर्स हम लोग कवर अप कर लें। बात समझ में आ गई है? तो पढ़ने का तरीका क्या था? रिवीजन, रिवीजन और सिर्फ रिवीजन। नोट्स बनाओ, रिवाइज करो, नोट्स बनाओ, रिवाइज करो। और एक चीज बता दूं मैं, अगर उसके बाद तुम्हें लगता है कि थोड़ी सी कोई प्रॉब्लम है तो आप जा सकते हो ना, यूट्यूब वगैरह पे जा सकते हो, गूगल पे जा सकते हो, इनका कुछ लाइव देख सकते हो, थ्री डी देख सकते हो, कैसे कैसे क्या क्या हो रहा है, इनके बारे में थोड़ी और इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करो, तो वो चीज़ दिमाग में छप जाती है। फिर क्लियर है? तो क्या करना है? रिवाइज करना है और पढ़ना है। All the best.